Hello everyone, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्व तक की। CBSE बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज प्रॉपर सिस्टमेटिक वे में। कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होगी। डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। ई बुक्स और E-Notes के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकने की बात नहीं बनती। सो, आज हम क्या देखेंगे, चैप्टर की एंडिंग ही समझ लीजिए, एक समरी टाइप की कंक्लूजन है ना, कि चैप्टर हमें क्या बता रहा है उसका कंक्लूजन हम देखेंगे। चलो सबसे पहले तो क्या कर दो, लाइक शेयर कर दो। सबसे पहले आपको क्या करना है, लाइक एंड शेयर करना है, फिर चैप्टर का कंक्लूजन देखेंगे। देखो चैप्टर में हमने चाहे हम वर्कर्स की राइट्स की बात करें, चाहे हम चाइल्ड लेबर राइट्स की बात करें, है ना, चाइल्ड लेबर को हटाने की बात करें, चाहे हम एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन की बात करें, है ना, चाहे हम वर्कर्स की वर्थ की बात करें, ये सब अब तक हम देखते आए हैं। अब उसका ज़रा कंक्लूजन देख लें कि टोटली ऑल ओवर ही हमें बताना क्या चाह रहे हैं, क्योंकि कानून तो बने हैं, पहले कम थे, अब बन गए हैं और अब लागू भी होने लग गए, तो अब बदलाव आए हैं। अब चाहे इन्वायरमेंट हो, चाहे जो ह्यूमंस की लाइवलीहुड हो, वो बैलेंस करके चीज़ें चलाने की पूरी पूरी कोशिश की जा रही है। अगर किसी के साथ एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, किसी वीक पर कुछ हो रहा है तो उसके लिए भी कानून है, किसी वर्कर के साथ एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है तो उसके लिए भी कानून है, कोई चाइल्ड लेबर देखने को मिल रहा है तो उसके लिए भी कानून है। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें अब इवॉल्व हो गई हैं, बदल के आ गई हैं, है ना, बन गई है मतलब। नाउ कंक्लूजन हमसे क्या कह रहा है वो तो देखेंगे। सबसे पहले आप लाइक एंड शेयर कर दो, फिर स्टार्ट करते हैं। Laws are necessary in many situations, whether this be the market, office or factory, so as to protect people from unfair practices. Laws क्या है, कानून क्या है, necessary होते हैं ना, बहुत सी situations में ये necessary होते हैं। Whether चाहे ये मार्केट में हो, मार्केट के लिए हो, चाहे ये ऑफिस के लिए हो, चाहे ये फैक्ट्री के लिए हो। देख लिए ना हमने, चाहे हम मार्केट सिचुएशन की बात करें कि कैसे मार्केट में जो प्रोड्यूसर, जो आ, कह सकते हैं सेलर, या हम बात करें जो कंज्यूमर है, इनके साथ एक्सप्लॉयटेशन होता है, वर्कर के साथ एक्सप्लॉयटेशन होता है, तो वो हमने देखा कि उसके लिए भी लॉ है। अगर चाहे हम ऑफिसेज की बात करें उसके लिए भी लॉ हमने देखा, फैक्ट्री की बात करें, इनके लिए क्या है, सबके लिए लॉज बने हुए हैं। So as to protect people from unfair practices, ताकि जो लोग हैं, जो पीपल है, उनको अनफेयर प्रैक्टिसेस से क्या कर सकें, प्रोटेक्ट कर सकें, बचा सकें। Private companies, contractors, business persons in order to make higher profits resort to unfair practices such as paying workers low wages, employing children for work, ignoring the conditions of work, ignoring the damage to the environment and hence to the people in the neighborhood, etc. अब प्राइवेट कंपनीज हो, चाहे कॉन्ट्रैक्टर्स हो, चाहे बिजनेस पर्सन हो, है ना, उनका मेन फोकस क्या रहता है, प्रॉफिट अर्निंग। उनका जो मेन जो उनका फोकस रहेगा, है ना, जो बोलते हैं ना बिल्कुल बास की नज़र जो किसमें रहती है उनकी, वो प्रॉफिट अर्निंग में। वो क्या चाहते हैं, बस प्रॉफिट अर्न करना। रिजॉर्ट टू अनफेयर प्रैक्टिसेस, अब वो ये नहीं देखते कि दूसरे के साथ क्या हो रहा है। ये लोग क्या करते हैं, जैसे अनफेयर पेमेंट करेंगे, वर्कर्स को भी लो पे जो है वेजेस पे करेंगे, है ना, छोटे बच्चों को जॉब पे रखेंगे, एम्प्लॉय करेंगे, मतलब उनको लेबर बना के रखेंगे, वो भी बच्चे छोटे जैसे गरीब जो होते हैं वो काम करते हैं, उनको उनसे काम कराएंगे। वर्किंग कंडीशन कैसी, वर्क कैसा, उसको इग्नोर करेंगे, है ना। Ignoring the damage to the environment, damage क्या हो रहा है एनवायरनमेंट को, उसको इग्नोर करेंगे कि भाई अगर ठीक है हमारी फैक्ट्री सेटअप है, फैक्ट्री सेटअप है, अगर उससे स्मोक रिलीज हो रहा है या उससे गंदगी जो रिलीज होकर वाटर में जा रही है, रिवर वाटर बॉडीज में जा रही है, तो वो भी इग्नोर करेंगे, देखेंगे नहीं। And hence to the people in the neighbourhood, जिसके कारण जो नेबरहुड है, आसपास की चीज़ें भाई इलाके, उनमें भी इम्पैक्ट पड़ता है, उनमें भी इफेक्ट पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें मतलब प्राइवेट कंपनीज, कॉन्ट्रैक्टर्स और बिजनेस पर्सन क्या करते हैं, इग्नोर करते हैं। क्यों? क्योंकि उनका जो मेन पर्पस, जैसे कि मैं बता चुकी हूँ कई बार, प्रॉफिट अर्निंग होता है। ठीक है, चलो। A major role of the government, therefore, is to control the activities of private companies by making, enforcing and upholding laws so as to prevent unfair practices and ensure social justice. जो मेजर रोल इसमें गवर्नमेंट का क्या होता है, क्या लगता है सरकार का मेजर काम क्या होता है? मेजर रोल ये है ना, therefore is to control the activities of private companies. जो प्राइवेट कंपनीज काम करती है उनकी एक्टिविटीज को कंट्रोल करना, कि जो गलत अपनी पावर का इस्तेमाल कर रही हैं, पावर भी क्या बोलेंगे, जो जानती हैं कि जो एम्प्लॉयज़ हैं वो क्या है, वल्नरेबल है, उनको तो जॉब की ज़रूरत है, तो उनका गलत इस्तेमाल करती हैं। वो ये नहीं देखती कि इन्वायरमेंट डिप्लीट हो रहा है, कुछ नहीं, और अपना काम करती हैं, है ना। तो इनके लिए कानून बनाना ताकि कुछ गलत ना कर पाए। Enforcing and upholding laws so as to prevent unfair practices and ensure social justice. कानून बनाना और कानून को एनफोर्स करना और अपहोल्ड करना ताकि सबको क्या मिले, जिसके साथ गलत हो रहा है, एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, उसको न्याय मिले। तो ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कानून बना के उनको लागू करके न्याय देना? गवर्नमेंट की। This means that the government has to make appropriate laws and also has to enforce the laws. इसका मतलब ये है जो गवर्नमेंट है उसको क्या करना पड़ेगा, प्रॉपर तरीके से कानून बनाने पड़ेंगे, है ना, अप्रोप्रिएट लॉज बनाने पड़ेंगे। And also has to enforce the laws, और साथ में इन कानून को एनफोर्स भी करना पड़ेगा, है ना, इन कानून को लागू भी करना पड़ेगा। Laws that are weak and poorly enforced can cause serious harm as the Bhopal gas tragedy showed. अगर लॉ वीक है, है ना, कानून ही कमज़ोर है, कानून ही कमज़ोर है और जो है कोई कुछ कर ही नहीं रहा है, तो इससे क्या होगा, बहुत ज़्यादा सीरियस हार्म हमें देखने को मिल सकता है। जैसे अगर हम बात करें भोपाल गैस ट्रेजेडी की, हमने एग्जांपल देखा था ना किसका, भोपाल गैस ट्रेजेडी का। तो ऐसे ही अगर कानून ही वीक है, गवर्नमेंट भी कुछ नहीं कर रही है ना, वो भी इतना ज़्यादा उसका भी फोकस कहीं और ही, भाई अपनी अर्निंग अपने फ़ायदे है ना, जॉब्स प्रोवाइड कर रही, इन चीज़ों पर ध्यान है, वो ये नहीं देख रही कि इससे सीरियस प्रॉब्लम हो रही है, तो क्या होगा, फिर तो दिक्कत होगी होगी। ठीक है, तो हम क्या कहेंगे, लॉज कैसे होने चाहिए, अप्रोप्रिएट, और उनको अप्रोप्रिएट तरीके से एनफोर्स कराना भी ज़रूरी है। सिर्फ कानून बनना ही ज़रूरी नहीं होता, कानून किस हद तक लागू किया जा रहा है, किस हद तक उससे न्याय मिल रहा है, वो भी गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। ठीक है, चलो।
While the government has a leading role in this respect, people can exert pressure so that both private companies and the government act in the interest of society. वैसे तो गवर्नमेंट का लीडिंग रोल इसमें ऑब्वियसली होता ही है, गवर्नमेंट तो इसमें रोल प्ले करती है, लेकिन पब्लिक भी इसमें रोल प्ले कर सकती है। वो क्या करेगी भाई, प्रेशर डाल सकती है वो दोनों ही, चाहे प्राइवेट कंपनीज हो चाहे गवर्नमेंट हो, ताकि वो किसके लिए काम करे भाई, सोसाइटी के अच्छे के लिए। अगर जो है लोग, उनको लगेगा कि भाई जो कंपनी है इनके कारण नुकसान हो रहा है, लोग इसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट करेंगे, बोलेंगे, तो क्या होगा भाई, कंपनी को हटाया जाएगा या उसको बंद करवा दिया जाएगा, जो भी है। तो ये पब्लिक की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि उनको जो उनके वेलफेयर के लिए सही लग रहा है, अपने एनवायरनमेंट के लिए, अपने जो है आ, कह सकते हैं वेलफेयर के लिए जो भी सही लग रहा है वो वो कर सकती हैं, ठीक है। तो गवर्नमेंट के साथ साथ पब्लिक का भी रोल होता है जो समाज के लिए अच्छा हो वो करवाने के लिए। Environment, as we saw, is one example where people have pushed a public cause and the courts have upheld the right to healthy environments as intrinsic to the right to life. Environment, जैसे कि हमने देखा, is in is one example where, ऐसा एग्जाम्पल है जहाँ पे people have pushed a public cause, है ना, जो पीपल ने क्या कर रखा है, पब्लिक कॉज को देखा है और गवर्नमेंट ने क्या करा है, अपहेल्ड, है ना, राइट टू हेल्दी इन्वायरमेंट, ताकि इन्वायरमेंट कैसा हो, हेल्दी इन्वायरमेंट हो, जो किसके अंदर आता है, जो राइट टू लाइफ के अंदर ही आता है। सही बात है ना, अगर इन्वायरमेंट सही नहीं होगा, वाटर पॉल्यूट होगा, वाटर पॉल्यूटेड वाटर होगा, है ना, अगर पॉल्यूटेड एयर होगी तो कैसे जियोगे, बीमार पड़ सकते हो, डेथ भी हो सकती है, तो राइट टू लाइफ तो वॉयलेट होगी ही ना। In this chapter, we have argued that people now must demand that this facility of healthy environment be extended to all. इस चैप्टर में हम ये देख सकते हैं कि लोगों ने क्या करा, पीपल ने आर्ग्यू करा, उनको उन्होंने डिमांड करी और कर सकती है कि जो फैसिलिटी है किसकी, हेल्दी इन्वायरमेंट की, क्या होनी चाहिए, सबको मिलनी चाहिए, है ना, सब तक पहुंचनी चाहिए। क्लियर हुआ? तो इस चैप्टर में यही सब हमने पढ़ा ना, आया समझ में? चलो। Likewise, workers' right, right to work, right to a fair wage and decent work condition is an area where the situation is still very unfair. ठीक है, एनवायरनमेंट को लेके तो सब अवेयर हो ही रहे, लेकिन कुछ जगह जैसे अगर हम बात करें वर्कर्स राइट, है ना, जो काम करते हैं उनके अधिकारों की बात करें, वर्कर्स की राइट की बात करें, जैसे राइट टू वर्क हो गया या राइट टू फेयर वेज या डिसेंट वर्क कंडीशन की हम बात करें, ये अभी भी ऐसे छूटे हुए एरिया हैं जहाँ पे सिचुएशन कैसी है, अभी भी अनफेयर है, अभी भी उनको न्याय नहीं मिल पा रहा है। People must demand stronger laws protecting workers' interests so that the right to life is achieved for all. Public को क्या करना चाहिए, पीपल को डिमांड करना चाहिए कि वर्कर्स के इंटरेस्ट के लिए, वर्कर्स के राइट में ऐसे कानून बनाए जाए। देखो जैसे एनवायरनमेंट के लिए आप बात कर रहे हो, अवेयरनेस फैला रहे हो, ऐसे ही वर्कर्स के राइट के लिए भी अवेयरनेस फैलाओ ताकि भाई उनके लिए भी राइट टू लाइफ क्या हो सके, प्रोटेक्टेड रहे, है ना। ये सब अगर वर्किंग कंडीशन, ये सारी चीज़ किसके अंदर आती है, राइट टू लाइफ में ही तो आती है। लाइवलीहुड ये सब किस में आएगा, राइट टू लाइफ में आएगा। और राइट टू लाइफ सबको अचीव हो पाए, सब तक पहुंच पाए, तो अगर हम इन्वायरमेंट के लिए जितनी अवेयरनेस फैला रहे हैं तो वर्कर्स के लिए राइट के लिए भी हमें डिमांड करनी चाहिए। उनके लिए भी कुछ ऐसा करना चाहिए कि स्ट्रिक्ट लॉज बने, स्ट्रिक्टली उसको एनफोर्स किया जाए और स्ट्रिक्टली जो उसका गलत मतलब फायदा उठा रहे हैं तो उनको सजा भी दी जाए।
ठीक है, तो सही बात है ना, मतलब सिर्फ अब आप जब बड़े हो जाएंगे तो ये ध्यान रखना एनवायरनमेंट के लिए तो चलिए आप अभी करेंगे, लेकिन वर्कर्स के राइट के लिए, क्योंकि कहीं आप भी वर्कर बनेंगे, हो सकता है कुछ आप में से बिजनेस पर्सन बने, तो भाई आप इस चैप्टर से सीखिए कि एनवायरनमेंट के लिए भी ध्यान रखना है, लोगों के लिए। अगर आपके अंडर कोई एम्प्लॉय काम करेगा तो उसके लिए भी ध्यान रखना है, उसके अधिकार का भी ध्यान रखना है, ठीक है। और जो कानून है वो तो गवर्नमेंट है, वो तो कानून बना ही रही है, लेकिन अब वो स्ट्रिक्टली हर फेज में अच्छा करे वो भी ज़रूरी है, ठीक है। चलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, आया समझ में? तो इस चैप्टर में हमने क्या क्या चीज़ें पढ़ी वो कंक्लूजन के तौर पे हमें अच्छे से अब रिवाइज रिकॉल हो रही है, ठीक है। अब ग्लॉसरी देखते हैं। कंज्यूमर, कंज्यूमर का मतलब क्या होता है? An individual who buys goods for personal use and not for resale. ऐसा इंडिविजुअल जो क्या करता है, गुड्स को खरीदता है पर्सनल यूज के लिए, है ना। मैंने मानो अगर ये वॉच खरीद ली तो यूज के लिए, मैं ऐसा नहीं कि वॉच बेचने जाऊंगी, तो वो मैं क्या हो गई, कंज्यूमर हो गई। प्रोड्यूसर क्या होते हैं? A person और organisation that produces goods for sale in the market. Producer वो होते हैं जो क्या करते हैं, गुड्स को प्रोड्यूस करते हैं बेचने के लिए मार्केट में, वो प्रोड्यूसर होते हैं। At times the producer keeps a part of the produce for his own use like a farmer. कई बार तो जो प्रोड्यूसर होते हैं वो क्या करते हैं, कुछ प्रोड्यूस का हिस्सा खुद के लिए रखते हैं। जैसे फार्मर अनाज उगाएंगे, जैसे गेहूं की फसल उगाई, गेहूं की फसल पक गई तो कुछ गेहूं अपने लिए रख ली और कुछ मार्केट में बेच दिए कमाई के लिए, तो ऐसा भी कर सकते हैं। तो प्रोड्यूसर क्या होते हैं, जो गुड्स को प्रोड्यूस करते हैं और मार्केट में बेचते हैं। कंज्यूमर कौन होते हैं, जो गुड्स को खरीदते हैं और रीसेल नहीं करते, मतलब कंज्यूम करते हैं खुद को, उसको गुड को। Investment, money spent to purchase new machinery और बिल्डिंग्स और training so as to be able to increase modernize production in the future. Investment क्या होता है, हम बोलते हैं ना इन्वेस्टमेंट कर लो, प्रॉपर्टी खरीद लो, ये एक इन्वेस्टमेंट है, है ना। एक फ्लैट खरीद लो, एक इन्वेस्टमेंट है, फिर उसको वही किराए पे चढ़ा देना है, बाद में बेच देना, तो इन्वेस्टमेंट है। प्रॉपर्टी के दाम बढ़ते रहते हैं, ज़मीन के दाम बढ़ते रहते हैं, हम क्या बोलते हैं, इन्वेस्टमेंट। तो ऐसे ही जो मनी स्पेंड होता है, परचेज न्यू मशीनरी, मशीन खरीद रहे हो, बिल्डिंग खरीद रहे हो, है ना, और training, so as to be able to increase modernise production in the future, ताकि इससे क्या हो, प्रोडक्शन और अच्छा हो और इंक्रीज हो। तो एक तरीके का इन्वेस्टमेंट ही, जैसे हम कहीं काम कर रहे हैं, हाथों से काम कर रहे हैं, हम बोले यार मशीन खरीद लेते, हाथों से बना बना के क्या होगा, हम मशीन से बनाएंगे तो प्रोडक्शन अच्छा होगा। तो एक तरीके के लिए अभी तो खर्चा है लेकिन इन्वेस्टमेंट है, बाद में इससे अच्छा खासा हम कमाएंगे, प्रॉफिट होगा। तो ये क्या है, इन्वेस्टमेंट। चलो, workers union, an association of workers. Workers का एसोसिएशन होता है वर्कर यूनियन। वर्कर्स, वर्कर्स का जो काम करते हैं उनका संघ, उनका एसोसिएशन, उसको बोलते हैं workers union. Workers unions are common in factories and offices. Workers का जो यूनियन होता है हमें फैक्ट्रीज और ऑफिसेस में देखने को मिलता है। But might also be found among other types of workers, say domestic workers unions. और अदर टाइप्स के भी वर्कर्स हमें देखने को मिलते हैं, जैसे डोमेस्टिक वर्कर है ना, जो घरों में काम करते हैं। The leaders of the union bargain and negotiate with the employer on behalf of its members. जो लीडर होता है ना इस यूनियन का, जैसे वर्कर का यूनियन है, मैं उसकी लीडर हूँ, तो मैं क्या करूँगी, उनके सबके बिहाफ में, जब सबको कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है तो मैं उनके बिहाफ में जाऊँगी और अपने एम्प्लॉयर से बात करूँगी कि देखो ये ये दिक्कत है भाई, मैं इनकी लीडर हूँ, मैं आपसे इनकी बात कन्वे कर रही हूँ, आप उसका सॉल्यूशन कीजिए, ठीक है। तो ये लीडर का काम होता है। The issue include wages, work rules, rules governing hiring, firing and promotion of workers, benefits and worker workplace safety. अब इसमें इशू क्या हो सकते हैं, जैसे किसी का इशू होगा कि भाई देखो मेरी सैलरी कम है, या कोई बोलेगा यार कि सेफ्टी नहीं है, कुछ लोग बोलेंगे वर्क प्लेस की कंडीशन सही नहीं है, है ना, कुछ बोलेंगे जो रूल्स है वो बदलो, कुछ बोलेंगे जो हायरिंग है रूल्स के, जो हायरिंग के टाइम के जो रूल्स है उसको बदलो, उसको चेंज करो, जो भी है। तो मैं क्या करूँगी एज अ लीडर, मैं अपने एम्प्लॉयर से बात करूँगी। होता है ना जैसे हम क्लास में बोलते हैं कि बोलना तू बोल, मैम से तू बात कर यार, मैं बात नहीं कर रहा, मैम से डर लगता है, है ना, मैम को बोलना है ऐसा, ऐसे ही बोलते हो, है ना, तो वो आपकी तरफ से क्या करता है, बात करता है मैम से, है ना। फिर मैम बताती है अच्छा ये आप लोग को दिक्कत है, तो मैम रिजॉल्व करती हैं। तो ऐसे ही क्या होगा, जो बाकी के ग्रुप जो संघ है, जो एसोसिएशन है, उनको बोलते हैं यूनियन, है ना, वर्कर्स का यूनियन। अब उनका जो लीडर है वो बात करेगा। अब वो सैलरी से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, वर्क से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, सेफ्टी से रिलेटेड प्रॉब्लम कुछ भी हो सकती है। क्लियर? कंज्यूमर, प्रोड्यूसर, साथ में इन्वेस्टमेंट और वर्कर्स यूनियन समझ में आया? चलो, the constitution as a living ideal. अब कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, हमारा लिविंग आइडियल है, है ना, जीने के लिए एक आइडियल है। सबसे पहले तो आप लाइक शेयर कर दो अगर अभी तक भी नहीं किया है, जल्दी जल्दी से लाइक एंड शेयर कर दो, कंजूसी नहीं होनी चाहिए किसी भी टाइप की। चलो, The right to life is a fundamental right that the Constitution guarantees to all the citizens of this country. Right to life क्या है? एक fundamental right है ना, जो Constitution guarantee करता है अपने सारे citizens को इन द कंट्री. सही बात है। राइट टू लाइफ सबके लिए, मेरे लिए, आपके लिए, उसके लिए, उसके लिए, उसके लिए, उसके लिए, जो भी वो हो, सबके लिए गारंटी करता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ औरतों के लिए तो आदमियों के लिए नहीं है, बच्चों के लिए तो बूढ़ों के लिए नहीं है, ऐसा नहीं, सबके लिए है। As you have read in this book, जैसे कि इस बुक में आपने पढ़ा, over the years this right और आर्टिकल 21, ये जो राइट है राइट टू लाइफ किसमें रहता है, किसमें मिलता है, आर्टिकल 21 में मिलता है। राइट टू लाइफ किसमें मिलता है हमें, आर्टिकल 21 में मिलता है, याद रखना। Has been used by ordinary citizens to include issues to make this right more meaningful and substantial. इस राइट का जो यूज है, है ना, ऑर्डिनरी सिटीजन जो आम जनता है, उन्होंने ऐसे ऐसे इश्यूज इसमें इंक्लूड करें to make this right more meaningful and substantial. इन अधिकारों को और ज़्यादा मीनिंगफुल और यूजफुल बनाने के लिए काम करें। So for example, you have read of how the case of the injured farmer Hakim Sheikh established the right to health as part of the right to life. जैसे फॉर एग्जाम्पल वो हमने पढ़ा था केस है ना, जो एक इंजर्ड फार्मर था हकीम शेख, उसका उसने एस्टेब्लिश करा था राइट टू हेल्थ को as a part of right to life. मतलब राइट टू लाइफ के अंदर अगर हमारी हेल्थ पे इम्पैक्ट पड़ रहा है, मतलब हमारी हेल्थ पे कुछ हो रहा है, हमें कुछ इंजरी हो रही है, कुछ भी, तो किसके अंदर आनी चाहिए, राइट टू लाइफ में आनी चाहिए, ठीक है। तो ये राइट टू लाइफ में बहुत से मॉडिफिकेशन, चाहे हम राइट टू लाइवलीहुड की बात करें, राइट टू सेफ एनवायरनमेंट की बात करें, तो सब इसमें इंक्लूडेड रहता है।
Similarly, you read of how the case of the slum dwellers being evicted from Mumbai established the right to livelihood as part of the right to life. जैसे कि अभी हमने देखा कि पढ़ा है कि कैसे जो स्लम ड्वेलर्स हैं ना, जो बेचारे झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं, उनको क्या करा गया, उनको जो अच्छी जगहों से जो कॉलोनी के आसपास सेटअप है उनको हटा दिया गया, यानी उनके सर से छत चली गई है ना। बेचारे काम करते हैं आसपास फुटपाथों में जो कच्ची जगहों पे घर बना के रहते हैं, पर क्या हो जाता है, वो इलीगल हो जाता है एक तरीके से, तो उनको हटा दिया जाता है, जिसके कारण उनकी लाइवलीहुड पे असर पड़ता है। तो लाइवलीहुड पे असर पड़ा तो किसका, किसको असर पड़ा, राइट टू लाइफ पे पड़ा ना। आप ना कमा पा रहे हो, ना खा पा रहे हो, ना कुछ पहनने को है ढंग से, है ना, ना आप जी पा रहे हो, बेसिकली जो बेसिक नेसेसिटी है वो नहीं मिल पा रही है आपको, यानी आपकी लाइफ में इम्पैक्ट पड़ेगा। तो ये किसके अंदर आएगा, राइट टू लाइफ में। तो राइट टू हमने देखा सेफ्टी, हेल्थ जो है ये किसके अंदर आया, राइट टू लाइफ के अंदर। ऐसे ही राइट टू लाइवलीहुड किसके अंदर आया, राइट टू लाइफ के अंदर। In this chapter you have read about how the court ruled in favour of persons right to the enjoyment of pollution free water and air for full enjoyment of life as a part of right to life. जैसे कि इस चैप्टर में हमने किसके बारे में पढ़ा है, कोर्ट का क्या रूल, क्या कहा था कोर्ट ने कि जो राइट है, पर्सन का राइट है, उसको क्या मिलना चाहिए भाई, साफ पानी, साफ हवा, है ना, अच्छे से वो जिए, है ना, सेफ रहे, नीट एंड क्लीन चीज़ें। तो ये किसके अंदर आता है, ये सब राइट टू लाइफ के अंदर आता है। In addition to these cases, the courts have also ruled to include the right to education and right to shelter within this expanded understanding of Article 21. इसके एडिशन में, इसके साथ साथ और भी केसेस जो हम कहेंगे, और भी केसेस इन चीज़ों में कोर्ट्स ने ऐड करा है इसमें, है ना, राइट टू एजुकेशन हो गया या राइट टू शेल्टर, है ना, एक्सपांडेड अंडरस्टैंडिंग जो हम देखेंगे आर्टिकल 21 इसके अंदर देखने को मिलता है। क्लियर हुआ? तो हम चाहे राइट टू लाइवलीहुड की बात करें, हेल्थ की बात करें, ये सब किसके अंदर आ रहा है, ये सब राइट टू लाइफ में ही आ रहा है। और ये किसने दिया है हमें, ये हमें दिया है कॉन्स्टिट्यूशन ने। ठीक है, चलो। The above expanded understanding of the right to life was achieved through the efforts of ordinary citizen to get justice from the courts when they believed that their fundamental rights were being violated. ये जो एक्सपांडेड अंडरस्टैंडिंग है किसकी, राइट टू लाइफ की, वो अचीव कैसे हुई, through the efforts of ordinary citizen. ये जो हम आम जनता, ये जो हमारी डिमांड है ना, ये जो हमने स्ट्रगल करा है, इसके पीछे एफर्ट्स लगाए है ना, तो हमें क्या मिला है, get justice from the courts, इसके थ्रू जस्टिस मिला है। कोर्ट में हमने न्याय की बात करी, हमने अपनी बात रखी, एफर्ट्स लगाए, है ना, जो हम आम जनता ने, तो get justice from the courts when they believe that their fundamental rights were being violated. तो राइट टू लाइफ में इतनी सारी चीज़ें जो इंक्लूडेड है, कैसे, जब किसी को भी प्रॉब्लम हुई उसने क्या करा भाई, कोर्ट गया, उसने अपील करी, अपने हक की बात करी, है ना, उसने एफर्ट्स दिए, तब जाके चीज़ों के लिए न्याय मिला, है ना, क्योंकि उनके फंडामेंटल राइट्स वॉयलेट हुए। As you read in several instances in this book, these fundamental rights have also served time and again as the basis for the making of new laws and establishing certain policies to protect all citizens. जैसे कि इस चैप्टर में हमने बहुत से ऐसे एग्जाम्पल्स को देखा कि जो फंडामेंटल राइट्स हैं, है ना, जो फंडामेंटल राइट्स है, इसने क्या सर्व करा, also serve time and again as the basis for making of new law. मतलब फंडामेंटल राइट्स के कारण नए नए कानून भी बने, फंडामेंटल राइट्स तो दिए लेकिन इनके बेसिस पे नए नए कानून भी क्रिएट हुए।
And establishing certain, certain policies to protect all citizen. और इनके थ्रू कुछ कुछ पॉलिसीज भी क्रिएट हुई ताकि सिटीजन्स को प्रोटेक्शन मिले, ठीक है। मतलब फंडामेंटल राइट्स के थ्रू नए लॉज, नई पॉलिसीज भी क्रिएट हुई हैं। All of this is possible because our constitution contains certain constitutive rules that work towards protecting the dignity and self-respect of all citizens of India and guard against all forms of possible violation. और ये सब कैसे पॉसिबल हुआ? क्योंकि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है वो क्या कंटेन करता है? कुछ कॉन्स्टिट्यूटिव रूल्स, कॉन्स्टिट्यूशन के rules that work towards protecting the dignity, जो किसके लिए काम करता है? हमारी रिस्पेक्ट, हमारी डिग्निटी को, गरिमा को प्रोटेक्ट करने के लिए, हमारी सेल्फ रिस्पेक्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए of all citizens of India and guard against all forms of possible violation. मतलब अगर हम बात करें क्यों बनाया है, ताकि हमारी जो एक गरिमा है, है ना, हमारी जो सेल्फ रिस्पेक्ट है, हमारी जो राइट्स हैं वो प्रोटेक्टेड रहें, तो इसलिए ये राइट्स हम कहेंगे बनाए गए हैं। क्लियर हुआ? चलो, What these should, inc- should include is spelled out in the various provisions on fundamental rights and the rule of law. क्या इंक्लूड होना चाहिए इसमें, है ना? बहुत से जो प्रोविजंस, प्रोविजंस हैं हम फंडामेंटल राइट के कह रहे हैं और जो लॉ के रूल हैं। But as the above cases highlights, there is also an intrinsic flexibility to our constitution that allows for a continually expanding list of issues to be included with, including, included with the idea of dignity and justice that the constitution guarantees. अब ये तो ठीक है, ये तो चीज़ है अबव केसेस जो दिखा रहे हैं हमें, लेकिन इसके अंदर की जो फ्लेक्सिबिलिटी कॉन्स्टिट्यूशन में, मतलब थोड़े बहुत चेंजेस भी हो सकते हैं। ये क्या करती है, अलाउ करती है continually expanding list of issues to be included within the idea of dignity and justice that are constitution guarantees. मतलब अगर लग रहा है कुछ कुछ नई चीज़ ऐसे इमर्ज हो रही है कि अब ये नई दिक्कत पब्लिक को देखने को मिल रही है, ये कुछ नए इशूज आ रहे हैं, तो इंटरनल चेंजेस फ्लेक्सिबिलिटी उसमें है कि होते रहते हैं, एक्सपांड होती रहती है लिस्ट, है ना। जैसे अब राइट टू लाइफ है तो राइट टू लाइफ में right to livelihood right to life में आता है, right to health right to life में आता है। तो धीरे धीरे पब्लिक की नीड के अकॉर्डिंग क्या कर रहे हैं, लिस्ट एक्सपांड हुई। This flexibility allows for new interpretation and therefore the constitution can be considered to be a living document. इसी फ्लेक्सिबिलिटी के कारण क्या होता है, अलाउ करता है नए नए इंटरप्रिटेशन, नए नए तरीके से क्रिएट होती हैं, और जो कॉन्स्टिट्यूशन है, है ना, can be considered be a living document. इसीलिए हम कॉन्स्टिट्यूशन को क्या कह सकते हैं, लिविंग डॉक्यूमेंट। मतलब ऐसा नहीं कि जो एक बार बन गया जो हो गया, फ्लेक्सिबिलिटी है, बदलाव अगर जो भी नीडफुल है पब्लिक की प्रोटेक्शन के लिए वो होते रहते हैं, है ना, मतलब चलता रहता है, ऐसा नहीं कि एक बार हो गया बन गया तो बन गया। आया समझ में? चलो। Thus, the right to health, the right to shelter, etc. are issues that are not present in written form in Constitution that members of the Constituent Assembly had presented in 1949. इसीलिए जो हम बात करें राइट टू हेल्थ की, राइट टू शेल्टर की, ये जो इश्यूज हैं ये प्रेजेंट नहीं है, मतलब रिटर्न फॉर्म जो देखें ना कॉन्स्टिट्यूशन के, उसमें हमें देखने को नहीं मिलेंगे, उसमें राइट टू शेल्टर ये सब नहीं है। अगर हम देखने जाएँगे कि हाँ वहाँ हमें मिलेगा तो वहाँ कुछ नहीं मिलेगा, है ना। जो बनाया था ना कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने 1949 में प्रेजेंट करा था, तो वहाँ नहीं मिलेगा हमें।
But they were present in spirit, वो हमारी आत्मा, मतलब हमारी चीज़ों में, हमारी वैल्यूज़ में, हमारी आत्माओं में जिंदा है। The democratic ideals that the constitution established allowed for person to use the political process to continually ensure that these ideals became a reality in lives of ordinary citizens. इसके लिए क्या दिया है हमें, हमें क्या दिया है, क्या दिया हुआ है हमें? डेमोक्रेसी है हमारे यहाँ, है ना, लोकतंत्र है हमारे यहाँ, प्रजातंत्र है। तो हमें ये अधिकार दिया है कि अगर हमारे अधिकार के लिए कोई भी चीज़ें हैं, कुछ भी हमारे अगेंस्ट हो रहा है, सही नहीं हो रहा है, तो हम क्या कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, उसके अगेंस्ट आवाज़ उठा सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या करा है, एस्टेब्लिश करी है, मतलब अलाउ करा है हम लोग को, पर्सन को, ये पॉलिटिकल प्रोसेस का यूज़ करें, है ना, to continually ensure that these ideals become a reality in the lives of ordinary citizens, है ना, ताकि इस प्रोसेस, जो वोटिंग की प्रोसेस होती है, जो ये लोग क्या करते हैं, अपने पसंदीदा जो भी ऐसे नेता रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं जो लगता है कि भाई हमारे लिए काम करेंगे, तो जो भी चीज़ें हैं उनको रियलिटी में ला सकें। As the chapters in this book discuss, much has been done in this process of making constitutional ideals into a reality. But as these chapters also point out, a lot of still remains to be done. जैसे ये जो चैप्टर्स है अभी तक हमने इस बुक में पढ़े, क्योंकि हमारा एंडिंग चैप्टर था, much has been done in this process, बहुत सी चीज़ें तो हुई हैं, है ना, much has been done in this process of making constitutional ideals into a reality, बहुत सी चीज़ें तो हुई हैं, रियलिटी में कन्वर्ट करने की पूरी कोशिश की गई है, है ना। लेकिन but as these chapters also pointed out, a lot still remains in to be done. मतलब बाकी बहुत सारी चीज़ें तो हमने करी हैं, चाहे हम औरत के प्रो-, अ, जो है वुमेन्स राइट की बात करें, चाहे हम माइनॉरिटीज़ की बात करें, है ना, चाहे हम मार्जिनलाइज कम्युनिटी की बात करें, वर्कर के राइट की बात करें, लेकिन अभी भी बहुत सी चीज़ें करना बाकी है, है ना। हंड्रेड परसेंट हो जाता तो बात ही क्या थी, तो हंड्रेड परसेंट कुछ भी नहीं है, अभी भी चीज़ें क्या है, रिमेनिंग है, बाकी हैं। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो कॉन्स्टिट्यूशन हमें कितनी सारी चीज़ें देता है, क्यों दे रहा है? हमारे अधिकार के लिए, जो प्रोटेक्टेड रहे, हमारी डिग्निटी क्या रहे, हमारी डिग्निटी को हार्म ना पहुंचे। क्लियर? चलो। Several struggles by people in different parts of the country serve as a continual reminder that serious issues of equality, dignity and self-respect remain to be realized in the lives of the majority. बहुत से ऐसे स्ट्रगल जो है लोग करते हैं, पीपल भाई बेचारों को करना पड़ता है different different parts of the country में, serve as a reminder that serious issues of equality, जो सीरियस इशू है किसका, इक्वालिटी का, डिग्निटी का, self respect, remain to be realised in the lives of the majority. मतलब बहुत सी मेजोरिटी की लोगों की ज़िंदगी में हमें इक्वालिटी का इशू, डिग्निटी का इशू, सेल्फ रिस्पेक्ट का इशू देखने को मिलता है। These struggles, as you read in your class seventh book, are often not covered by the media. जैसे बहुत से ऐसे इश्यूज हैं, है ना, इक्वालिटी के, डिग्निटी के, अगर देखा जाए तो मीडिया इसको कवर नहीं करती, जैसे कि क्लास सेवन्थ में आपने पढ़ा है।
But this does not any way diminish the attention that they deserve. मतलब इसका मतलब ये नहीं कि जो अटेंशन उनको मिलना चाहिए वो मिल नहीं पा रहा है, मिल रहा है, लेकिन मीडिया क्या करती है, कुछ कुछ चीज़ों को कवर नहीं करती। The various chapters in this book have tried to make clear to you the democratic ideals that the Constitution contains and the ways in which it affects people's daily lives. बहुत से ऐसे जो चैप्टर्स इस बुक के है ना, उसने क्या करा है ये समझाने की कोशिश करिए कि जो डेमोक्रेटिक आइडियल्स होते हैं दैट द कॉन्स्टिट्यूशन कंटेन, जो कॉन्स्टिट्यूशन कंटेन करता है, the ways in which it affects people's daily lives. जो भी डेमोक्रेटिक रूल्स हमारे लिए बनाए गए, चीज़ें बनाई गई ना, जो भी कॉन्स्टिट्यूशन में दी गई है, वो हमारी डेली लाइफ को सच बात है इम्पैक्ट करता है। चाहे हम राइट टू रिलीजियस फ्रीडम की बात करें, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन की बात करें, राइट टू इक्वालिटी की बात करें, राइट टू फ्रीडम की बात करें, ये सारी चीज़ें और भी जो कानून है क्या करते हैं, हमारी डेली जिंदगियों को अफेक्ट करते हैं। क्लियर? चलो, We have done this with the intent that this might provide you the tools with which you can critically begin to understand and examine the world around you and participate in it as the Constitution prescribes. ये सब क्यों दिखाया गया, ये सब क्यों बढ़ाया गया, इसके पीछे का इंटेंशन क्या है, नीयत क्या थी, ये प्रोवाइड करता है आपको टूल्स, है ना, आइडियाज, ताकि आप क्या करो, क्रिटिकली इस बारे में सोचो, मतलब अपनी जो है दिमाग लगाओ, अपना जो है दिमाग यूज़ करो, अपनी अंडरस्टैंडिंग का यूज़ करो और एग्जामिन करो जो भी वर्ल्ड है आपके आसपास, है ना, जो लोग हैं, अगर किसी के साथ इनइक्वालिटी हो रही है, किसी के जो है अधिकारों को छीना जा रहा है, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि सेक्युलर कंट्री तो सेक्युलरिज्म आपको दिख नहीं रही है, किसी वुमेन के साथ कुछ गलत हो रहा है, डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा है, है ना, डॉरी डेथ हो रही है, जो भी चीज़ें हो रही हैं, वर्कर के साथ गलत हो रहा है, एनवायरनमेंट को पॉल्यूट किया जा रहा है, तो आपको ये सब क्यों पढ़ाया गया है इस पूरी बुक में, ताकि आप खुद इतने अवेयर हो जाओ, खुद आप ये सोचो कि कितना ज़्यादा क्रूशल है समझना इसको, ठीक है, और आप इसके लिए खुद भी डिसीजन ले सको, अवेयर हो सको। क्लियर? चलो, तो अच्छी बातें हैं, अच्छी अच्छी चीज़ें सीखने को मिल रही है, ठीक है। तो इसी के साथ फाइनली हमारी Civics की बुक भी एंड होती है। आई होप आपको जो लास्ट में जो नॉलेज मिला ना, बहुत अच्छा लगा होगा, जो कि वैसे भी इंपॉर्टेंट है, सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं, वैसे भी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, चैप्टर भी हमारा एंड हो गया है, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। अगर आप और भी लेक्चर्स के वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप Magnet Brains की यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट पे देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये सारे हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं, जैसे कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course, spoken English courses अच्छी क्वालिटी में और हंड्रेड परसेंट फ्री अवेलेबल है। आप हमें सारे के सारे प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.